हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यंत्र इंडिया लिमिटेड की न्यू रिक्रूटमेंट जो कि ट्रेड अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए जारी की गई है। इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में 58 बैच के लिए इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है और इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी आपको सिलेक्शन प्रोसेस चेक करना है, एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है, वो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम का आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर friends total number of post जो है वो तीन हज़ार आठ सौ तिरासी वैकेंसीज हैं, जिसमें दो हज़ार चार सौ अट्ठानवे I T I की और एक हज़ार तीन सौ पिचासी नॉन I T I की वैकेंसी आपकी यहाँ पर रहती हैं। इसमें देखिए 22 से 21 नवंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 14 से 18 साल आपका एज क्राइटेरिया है। नॉन आईटीआई के लिए आपका टेंथ क्लास पास आउट होना ज़रूरी है 50% मार्क्स के साथ, और मैथमेटिक्स एंड साइंस में 40% मार्क्स आपके होने चाहिए। आईटीआई के लिए आपके पास एनसीवीटी या एससीवीटी का आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड में, तो ही आप इसमें आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। अब इसके लिए कैसे आपको अप्लाई करना है इसके बारे में हम बात करते हैं इस वीडियो में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है, यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इसके बाद आपको एज लिमिट मिल जाएगी। नीचे आने पर आपको यहाँ पर बताया गया है रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो न्यू रजिस्ट्रेशन या नया पंजीकरण का जो ये ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको कुछ बेसिक जानकारी एंटर करनी है, जिसमें आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपका नाम। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी डाटा है वो मैं सिर्फ डेमो या सैंपल के तौर पर फिल कर रहा हूँ, आपका एक्चुअल डाटा आपको देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना होगा आपका फादर नेम और उसके बाद देना होगा आपका मदर नेम। ये एंटर करने के बाद आप अप्लाई कर रहे हैं नॉन आईटीआई के लिए या एक्स आईटीआई के लिए। नॉन आईटीआई में फ्रेंड्स केवल 10वीं पास आवेदन कर सकते हैं, एक्स आईटीआई में आपको आईटीआई भी चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको अगर आईटीआई आपका कोर्स का ड्यूरेशन एक साल का है या दो साल का है वो आपको देना है। और यहाँ पर आप मंथ सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपका जो आईटीआई है वो कितने ईयर्स में आपने यहाँ पर कंप्लीट किया है और कितने मंथ में कंप्लीट किया है। इसके बाद जनरल कैटेगरी है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। ओबीसी में आता है क्रीमी लेयर, इसमें आपको कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। नॉन क्रीमी लेयर में आपके पास ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं और यस करते हैं तो टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी क्या है वो आप दे सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, तो डेट मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद आपका एज क्राइटेरिया देखिए यहाँ पर काउंट होकर आ जाता है। अब इसमें फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, जो भी एज क्राइटेरिया है जो कि फ्रेंड्स आपको इसकी नोटिफिकेशन में देखिए देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप इसे पढ़ेंगे कि 14 से 18 साल आपका जो है वो एज क्राइटेरिया होना चाहिए। और जो एज क्राइटेरिया है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिलता है, जो इसकी लास्ट डेट है उस डेट पर ये काउंट किया जाएगा जो कि है 21 नवंबर 2024। तो आपको फ्रेंड्स आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना है, इसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर देना है, सेंड मोबाइल ओटीपी करना होगा, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद ऐसे ही मेल आईडी आपको यहाँ पर एंटर करना है और ईमेल आईडी एंटर करने के बाद सेंड ईमेल ओटीपी करेंगे और ईमेल की ओटीपी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। मतलब अपने मोबाइल नंबर और मेल आईडी को ओटीपी के माध्यम से आपको वेरीफाई करना होगा, इस सिक्योरिटी पिन को एंटर करना होगा। इसके बाद आप यहाँ से I agree कर देंगे और उसके बाद यहाँ से इसे सबमिट आप कर देंगे। तो बेसिक स्टेप है रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो कि आपको यहाँ पर एंटर करने होते हैं यंत्र इंडिया लिमिटेड की इस वैकेंसी के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन जब कंप्लीट हो जाता है, रजिस्ट्रेशन आईडी एंड पासवर्ड आपको फ्रेंड्स मिल जाएगा और वो यहाँ पर एंटर करने के बाद आप यहाँ से सिंपली जो है लॉगिन कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर यहाँ पर देखिए लॉगिन हो जाएंगे और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद अब आपको चेंज करना होगा आपका पासवर्ड। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन आईडी दीजिए, इसके बाद आपको यहाँ से आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जब डेट ऑफ बर्थ देने के बाद डेट मंथ एंड ईयर जब आप यहाँ पर एंटर कर देंगे, आपका जो ओल्ड पासवर्ड है वो आपको देना है और उसके बाद एक न्यू पासवर्ड आपको यहाँ पर क्रिएट करना है। न्यू पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो यहाँ पर मिनिमम 8 कैरेक्टर का lower case, upper case, special character और नंबर आपके उस पासवर्ड में होना ज़रूरी है। अगर सैंपल के तौर पर बात करें तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको सैंपल शो किया है पासवर्ड का, कुछ इस तरह का पासवर्ड आपका यहाँ पर होना ज़रूरी है जिसमें कैपिटल लेटर भी हो, स्मॉल लेटर भी हो, नंबर्स भी हों और आपके स्पेशल कैरेक्टर भी हों। जब आप पासवर्ड यहाँ पर कुछ इस तरह का जनरेट कर लेंगे, उसे कंफर्म करने के बाद आप यहाँ से सबमिट इसे कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर यहाँ पर देखिए लॉगिन हो जाएंगे और इसके बाद यहाँ पर आपको देना है आपका पोस्टल एड्रेस। तो फ्रेंड्स पूरा एड्रेस जो आप लिखते हैं आपके एड्रेस में जो कि पोस्टल एड्रेस होगा वो आप यहाँ पर देंगे। आपका स्टेट या यूटी कौन सा है तो देखिए यहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाती है, वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको देना है आपका डिस्ट्रिक्ट, जिसमें फ्रेंड्स आप अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, पिन कोड आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यस करेंगे, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद ही आप इसे सबमिट यहाँ से करेंगे।
इसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आता है ऑनलाइन एप्लीकेशन का। अब आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस मिलते हैं, पहला अप्लाई, सेकंड पेमेंट का और तीसरा प्रिंट का। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए सबसे पहले आइडेंटिटी कार्ड, आपके पास आधार कार्ड है या आपके पास एनरोलमेंट आईडी है। आपके पास आधार कार्ड नहीं है और आपने एनरोल भी नहीं किया है, जैसे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का नंबर दीजिए, एनरोलमेंट आईडी है तो एनरोलमेंट आईडी दे सकते हैं। I do not पर क्लिक करते हैं कि आपके पास आधार कार्ड भी नहीं है, एनरोलमेंट भी नहीं है, तो वोटर कार्ड, पासपोर्ट, कोई भी फोटो आईडी, स्टूडेंट आईडी या nationalise bank passbook with photograph, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, उस आईडी का नंबर दे सकते हैं। और आधार कार्ड है तो सिंपली आधार कार्ड का नंबर आप यहाँ पर दे देंगे। इसके बाद है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड। अब आपको यहाँ पर देखिए प्रीव्यू या सैंपल दिया गया है, आपका फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। 20 से 70 के बी है फोटोग्राफ का साइज, 20 से 30 के बी है सिग्नेचर का साइज। और ये फ्रेंड्स ब्लैक या ब्लू पेन से आप यहाँ पर व्हाइट पेपर पर अपने साइन को आपको करना है और उसके बाद आप इसे अपलोड करेंगे। आपकी सॉफ्ट या स्कैन कॉपी आपकी फोटोग्राफ की यहाँ पर होनी चाहिए। लेटेस्ट फोटो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। ब्राउज पर क्लिक करके फाइल को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से अपलोड कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन क्वालिफिकेशन का है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए सबसे पहले मैट्रिकुलेशन की आपको जानकारी देनी है। आपके बोर्ड का नाम आप दीजिए, नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन देना है तो आपके स्कूल का आपको नाम यहाँ पर पूरा नाम देना होगा। ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपने इसको कब पास किया है वो आपको जानकारी देनी है। मार्कशीट का जो नंबर है मैट्रिकुलेशन का वो आपको देना होगा। रिजल्ट टाइप आपका मार्किंग सिस्टम है तो मार्क सिस्टम, सीजीपी है तो सीजीपी सिस्टम, ग्रेड है तो ग्रेड सिस्टम, ये आपको यहाँ पर देना है। आपको ग्रेड के लिए जानकारी सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद आप ये जो इक्विवेलेंट परसेंटेज है वो आप दे सकते हैं। मार्किंग सिस्टम है तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे पूछा गया है साइंस में आपके कितने ऑब्टेन नंबर्स कितने हैं आउट ऑफ, तो आपको ये जानकारी देनी है। ऐसे ही मैथ में आपने कितने नंबर्स गेन किए हैं वो आप यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करेंगे। तो ये साइंस और मैथ की है। और उसके बाद आपका जो ओवरऑल परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर देना है। जो भी नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए हैं आप उनकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद आईटीआई की जो ट्रेड है वो आपको सेलेक्ट करना है। आईटीआई की देखिए आपको ट्रेड की लिस्ट यहाँ पर मिल जाती है। और ये फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी आईटीआई की ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। आपका आईटीआई आपने कब पास किया है वो जानकारी आपको देनी है। सर्टिफिकेट नंबर देना है आईटीआई का। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इशूइंग अथॉरिटी देना है, किसने ये इशू किया है, ये आप जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट का नाम, जो भी आपके इंस्टीट्यूट का नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है मार्क्स ऑब्टेन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो मार्कशीट है उसमें आपके फ्रेंड्स जितने भी नंबर्स आपने गेन किए हैं ओवरऑल वो आपको देना होगा। मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ, आपकी जो एक्चुअल डाटा है वो आपको देनी है। आपकी टेंथ एंड मैट्रिकुलेशन को मिलाकर जो ओवरऑल परसेंटेज है वो आपकी यहाँ पर आ जाती है और उसके बाद आप इसे सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन प्रेफरेंस का है, तो ट्रेड अप्लाइड फॉर जो आपकी आई है वो आपको सेलेक्ट करने को मिलती है। इसके बाद फैक्ट्री का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पर देखिए आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं फैक्ट्री के, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी फैक्ट्री यहाँ पर चूज़ करना चाहें वो आप कर सकते हैं और सेव एंड कंटिन्यू आप यहाँ से इसे कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपका आधार कार्ड या आइडेंटिटी कार्ड वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है, जिसके भी नंबर आपने स्टार्टिंग में दिया है, और ये जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा हंड्रेड टू दो सौ के बी। इसमें फ्रेंड्स एसएससी का आपका जो मार्कशीट है वो आपको अपलोड करना है। आपके जो आईटीआई है उसके जितने भी सेमेस्टर हैं उन सभी की आपको यहाँ पर मार्कशीट कंबाइंड करके आपको यहाँ पर अपलोड करना है पीडीएफ फॉर्मेट में। आपको आईटीआई का ट्रेड सर्टिफिकेट अपलोड करना है, अपलोड करना है आपका कास्ट सर्टिफिकेट। तो ये फ्रेंड्स जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने फ्रेंड्स जिनकी भी जानकारी आपने प्रोवाइड की है अपने फॉर्म में वो आपको यहाँ पर अपलोड मांगता है। तो ये फ्रेंड्स आप डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ में या आप यहाँ पर जेपीजी में अपलोड कर सकते हैं। आपको सिंपली ब्राउज पर क्लिक करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए जो फाइल है वो आपकी यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। जब फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाती है इसके बाद आप सभी को अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर इस डाटा को एक्सेप्ट करेंगे और फाइनल सबमिट आप यहाँ से इसे कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अप्लाई का आपका ऑप्शन कंप्लीट हो गया है। अब आपको यहाँ पर पेमेंट करना है और जब आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और ये भी जब आपका ग्रीन हो जाएगा उसके बाद लास्ट स्टेप आपके प्रिंट एप्लीकेशन का ही रहेगा। तो सबसे पहले पेमेंट कर लीजिए, तो पेमेंट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स जो पेमेंट आपका लगने वाला है वो आपको यहाँ पर शो होता है। इसके लिए फ्रेंड्स आप इसे डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस आ जाते हैं, कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से, यूपीआई के माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, क्यूआर कोड स्कैन करके। तो आपके अकॉर्डिंग जिस भी तरीके से आप पेमेंट को यहाँ पर कंप्लीट करना चाहें आप अपने पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। पेमेंट जब आपका एक बार कंप्लीट या वेरीफाई हो जाएगा इसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट आप निकाल कर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप yantra india apprenticeship online form 2024 apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.